NPCI जिसका पूरा नाम है National Payment Corporation of India NPCI ने सेप्टमबर 2022 को UPI Lite की शुरुवात की पहले ये जनते हैं कि UPI Lite की जरूरत क्यों पड़ी तो जब से UPI आया है उसके बास से देखा गया कि बहुत सारे लोग का जो ट्रैक्शन एमाउंट है वो 10 रुपेल से लेके 200 रुपे के अंदर ही रहा जिससे क्या होता था बहुत सारे लोग हर एक चीज के लिए UPI के ट्रांसफर करने लगें जिससे बैंक के सरूर में इसू आने लगें तो इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए NPCI ने UPI Lite की शुरुवात UPI Lite एक ऐसा वालेट है जिसमें आप पहले एक बड़ा एमाउंट एड करते हैं उसके बाद उस एमाउंट को छोटे छोटे डुकडों में कई जहां पर आप आसानी से पेमेंट कर सकती हैं यह इसका पेमेंट बहुत दी फास्ट होता है तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं कि आप Paytium UPI Lite को कैसे एक्टिवेट कर सकते यह시면 फैसे आप कैसे एडड वनी कर सकते हैं और इसे आप कैसे यूज कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को Paytm app में UPI Lite को activate करने के लिए आपको सबसे पहले Paytm app को open कर लेना है Paytm को open करने के बाद आपको कुछ इस तरह का interface दिखेगा यहाँ पर आप balance and history के option पर देख सकते हैं यहाँ पर UPI Lite लिखा हुआ है तो इसके उपर आपको click करना है इसके उपर आप जब click कर देंगे तो आपको कुछ इस तरह का interface दिखेगा यहाँ पर आपके जितने भी account Paytm में link है वहाँ पर आपको show कर जाएंगी इसके उपर आपको UPI Lite लिखे एक option दिखेगा जिसके side में आपको activate का option दिखेगा इसके बाद आपको activate की option भी click कर देना है click करने के बाद आपको थोड़ा wait करना है इसके बाद आपको कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा जिस पर आपको लिखा है add balance to activate UPI Lite मतलब आपको UPI Lite को activate करने के लिए आपको इसमें कुछ balance add करना है यहाँ पर balance add करने के limit दी हुई है इसमें आप maximum 2000 रुपए ही add कर सकते है यहाँ पर एक चीज और लिखा है you can transfer it back to your bank account anytime मतलब आपने जो balance यहाँ इस wallet में add किया हुआ है इसको आप जब चाहें तब अपने account में वापस ले सकते हैं तो चलिए मैं इसको activate करता हूँ activate करने के लिए आपको यहाँ पर अपना bank select कर लेना जिसके थुरू आप इसमें add money करेंगे तो मैंने अपना bank select कर लिया है इसके बाद आपको नीचे proceed के option पर किलिक कर देना है जैसे ही आप proceed के option पर किलिक करेंगे आपको एक UPI pin के dashboard पर ले जाएगा जहां पर आपको अपना UPI pin इंटर करना है UPI pin इंटर करने के बाद आपको नीचे सही के निसान पर किलिक कर देना है इसके बाद आपका payment process शुरू हो जाएगा यह देखिए इस payment successful हो चुका है चलिए अब UPI light में चेक करते हैं balance add हो गया है या फिर नहीं तो इसके लिए आपको नीचे home के option पर किलिक कर देना है इसके बाद आपको UPI light के option पर किलिक करना है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि हमारे UPI light का wallet successfully activate हो चुका है इससे आपको payment कैसे करना है इसकी जानकाई आपको next video में मिल जाएगी तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लिजेगा वीडियो अगर आपको पसंद लगी तो वीडियो को like कर गए अपने friend के साथ share कर देजेगा मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए जैहन वन्दे मातरम